नमस्कार, मैं संदीप नोखवाल एक बार फिर से HBN 24 news channel के दर्शकों का स्वागत करता हूं। लाइक एंड शेयर कीजिएगा इस वीडियो को, सब्सक्राइब एंड फॉलो नहीं किया है तो कर लीजिएगा। बताना चाहूंगा कि एक बार फिर से विधानसभा इलेक्शन के अंदर कुमारी सैलजा गुट हुड्डा गुट पर हावी होने वाला है। जी हां, आपको बताऊंगा कि हरियाणा के अंदर लड़ाई लड़ी हुई है गैर जाट और जाट सीएम चेहरे की। इस बार कांग्रेस के अंदर ही कुछ नेता नहीं चाहते कि पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा मुख्यमंत्री बने, क्योंकि आखिर हरियाणा के अंदर वोटिंग शेयर भी गैर जाट नेता लगातार बढ़ा रही है और गैर जाट की राजनीति भाजपा भी करती आई है और इसी कारण भाजपा लगातार हरियाणा के अंदर दो बार सरकार बना चुकी है। गैर जाट की राजनीति पर भाजपा मनोहर लाल खट्टर को दो बार सीएम बना चुकी है और तीसरी बार नायब सिंह सैनी हरियाणा के अंदर सीएम है। यही एजेंडा फ्लो करते हुए कांग्रेस के अंदर सैलजा गुट भी इस बार हुड्डा गुट पर हावी रहने वाला है। ये कुमारी सैलजा आप देख पा रहे हैं दोनों तस्वीरों के अंदर कुमारी सैलजा है, जिनके साथ नजर आ रहे हैं चंद्रमोहन बिश्नोई, जो एक बड़े गैर जाट चेहरा है और ऐसे भी नहीं है, पूर्व मुख्यमंत्री चौधरी भजनलाल जी के बड़े सपुत्र है। इनको चुनावी तैयारियां कर रही है। इनको हिसार लोकसभा से टिकट ना मिली थी, क्योंकि हिसार लोकसभा के अंदर भी एक बड़ी कोशिश की थी कुमारी सैलजा ने, लेकिन जयप्रकाश जी ने जैसे तैसे टिकट हासिल कर ली। लेकिन अभी हिसार लोकसभा के अंदर आने वाली विधानसभा हांसी, हिसार, नलवा, आदमपुर, चूंकि आदमपुर से अपने ही परिवार के सदस्य के खिलाफ चुनाव नहीं लड़ेंगे चंद्रमोहन बिश्नोई, लेकिन अगर बिश्नोई, कुलदीप बिश्नोई या भव्य बिश्नोई की टिकट कट जाती है तो हंड्रेड परसेंट आदमपुर से ही चंद्रमोहन बिश्नोई कांग्रेस की टिकट पर चुनाव लड़ सकते हैं। चलिए आदमपुर छोड़ दीजिए, नलवा और हिसार और हांसी तीन ऑप्शन चंद्रमोहन बिश्नोई के पास है। इन तीनों ही विधानसभा सीटों में से किसी भी सीट से चंद्रमोहन बिश्नोई चुनाव लड़ सकते हैं, क्योंकि अगर सीएम को प्रोजेक्ट कुमारी सैलजा इनको कर चल रही है तो अपने ही होम लोकेशन से चुनाव लड़ सकते हैं, क्योंकि पूर्व मुख्यमंत्री भजनलाल जी भी अपने ही होम टाउन से विधायक बनकर मुख्यमंत्री बने थे। अब एक तरफ तरह से वो रुझान इसी तरफ जा रहा है, यानी जो समीकरण पुराने टाइम में होते थे वही समीकरण बनते जा रहे हैं। गैर जाट वोट बैंक बटोरने के लिए कुमारी सैलजा गुट जो हुड्डा गुट को साथ लेकर नहीं चल रहा है, एक तरह से एक सिक्के का दूसरा पहलू है, एक पहलू भूपेंद्र सिंह हुड्डा है, दूसरा पहलू कुमारी सैलजा है, जिसको लेकर हाई कमान से भी इनके बातचीत चल रही है। पहले चर्चा चल रही थी कि कुमारी सैलजा खुद को सीएम के तौर पर देखिए, चंद्रमोहन बिश्नोई ये खुद बात कह चुके हैं कि कुमारी सैलजा आने वाली भावी सीएम है, लेकिन कुमारी सैलजा के मन में चंद्रमोहन बिश्नोई है।
कुमारी सैलजा के मन में चंद्रमोहन बिश्नोई है और वो चाहती है कि चंद्रमोहन बिश्नोई ही सीएम बने। अगर बाई चांस खुद कुमारी सैलजा सीएम बनते तो चंद्रमोहन बिश्नोई डिप्टी सीएम जरूर बनेंगे, ऐसा प्रोजेक्ट किया जा रहा है, गृह मंत्री जरूर बनेंगे। अगर हुड्डा सरकार के अंदर हाई कमान अगर पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा को सीएम बनाती है तो भी चंद्रमोहन बिश्नोई डिप्टी सीएम बनेंगे, उन्हें बहुत, बहुत बड़ा पद मिल सकता है, क्योंकि हाई प्रोजेक्ट कुमारी सैलजा के द्वारा रखा गया। ये दोनों नेता सरकार के अंदर एक बड़ा चेहरा हो सकते हैं। बड़ा चेहरा इसलिए है क्योंकि ओबीसी वोट बैंक इन्हीं की वजह से कांग्रेस पार्टी को मिल पा रहा है। ये बात खुद कुमारी सैलजा ने काफी बार अपनी चुनावी सभा के अंदर कह दी है कि दलितों को दबाने के लिए या बैकवर्ड को दबाने के लिए भाजपा के काफी नेता कोशिश कर रहे हैं। बैकवर्ड और सभी जातियों को आपस में लड़ाने के लिए भी भाजपा नेता काफी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं होगा, बैकवर्ड नहीं देवेगा। और कुमारी सैलजा अपनी ही पार्टी पर आरोप भी लगा सके कि कुछ नेताओं के द्वारा उनकी आवाज दबाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन अब आवाज नहीं दबेगी। यही चीज है, यही बात है कि कुमारी सैलजा जो लगातार कोशिश कर रही है कि किसी न किसी तरीके से पार्टी के अंदर बदलाव लाया जा सके और बदलाव की लहर सीएम को प्रोजेक्ट करके लाई जा सकती है। लेकिन हाई कमान ने अभी तक इन्हें परमिशन नहीं दी है, लेकिन कोशिश कुमारी सैलजा के द्वारा की जा रही है और ये कोशिश लगातार वो करती रहेगी। यानी आने वाले समय में बहुत कुछ सुनने को आपको मिल सकता है, बहुत कुछ देखने को आपको मिल सकता है। यानी कांग्रेस के अंदर भी अब गैर जाट राजनीति शुरू होने जा रही है। जिस प्रकार से भाजपा जाट नेताओं को तवज्जो नहीं देती, उसी प्रकार से कांग्रेस के अंदर भी कुमारी सैलजा गुट इसी चीज को लेकर आगे बढ़ रहा है। तभी से पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा और कुमारी सैलजा के अंदर एक तनातनी देखी जा सकती है। लेकिन कुछ नेता यह भी चाहते हैं कि जाट और गैर जाट नेता के बीच एक संगम बना रहे, क्योंकि कांग्रेस पार्टी सभी देश की पार्टी है जहां पर हिंदू मुस्लिम को एक भावना से देखा जाता है। तो हरियाणा के अंदर जो एक तरह से जातिवाद जो भाजपा फैला रही है, ये मेरे आरोप नहीं है, कुमारी सैलजा के आरोप या भूपेंद्र सिंह हुड्डा के आरोप है कि जिस प्रकार से जातिगत की राजनीति भाजपा कर रही है वैसी राजनीति कांग्रेस नहीं करेगी। इसलिए दोनों नेता एक साथ मिलकर भी चल सकते हैं। हाई कमान ने साफ साफ आदेश दे दिए, लेकिन आदेश यही है कि इस बार हरियाणा के अंदर हाई कमान गैर जाट चेहरे को सीएम बना सकती है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी के अंदर चौधरी भजनलाल जी भी ज़्यादा समय तक मुख्यमंत्री नहीं रह पाए और भूपेंद्र सिंह हुड्डा कभी 10 साल तक मुख्यमंत्री रह सके हैं, तो तीसरी बार उनका मुख्यमंत्री बनना काफ़ी बड़ा मुश्किल है। किसी नए चेहरे को मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है। इसको लेकर आपका क्या सोचना है कमेंट करें और 100% चांस है कि किसी गैर जाट चेहरे को ही सीएम प्रोजेक्ट किया जा सकता है। आप अपने विचार जरूर लिखें, बने रहिएगा HBN 24 news के साथ। लाइक एंड शेयर कीजिएगा। जय हिंद साथियों।